और निन्यानवे रन हो चुके हैं यहाँ पे Mumbai Indians के। और आयुष भाई, ये कितना अच्छा सिचुएशन है बल्लेबाजी करने के लिए।
हम्म।
आपकी टीम जीत के कागार पे है और आप दोनों ही बल्लेबाज सेट हो चुके हैं।
लो एक, एक और चौका।
इस बीच एक और चौका लगा दिया, यहाँ पे लेग स्टंप पे फिर से बॉल थी, उसको फ्लिक किया, गेंद सीधे डीप स्क्वायर लेग की तरफ चार रन के लिए। तो भैया यहाँ से तो अब मजाक ही चल रहा है और आरसीबी के गेंदबाज मजाक कर रहे हैं, मैं कह रहा हूँ, क्योंकि इतनी खराब गेंदबाजी आयुष भाई।
नहीं बिल्कुल खराब गेंदबाजी है और और पहला चौका देखिए अब लेग बाय का दे दिया गया है।
अच्छा चलिए
पहला चौका वो लेग बाय का दे दिया गया है। लेकिन ये शॉट इतना जबरदस्त था यार उसकी कोई वो नहीं पड़ी। आपने फाइन लेग की तरफ ये चौका लगाया। एलिस पेरी भागते हुए जरूर आई लेकिन उन्होंने भी जो है ज़्यादा कुछ एफर्ट ये नहीं किया कि भैया डाइव लगा के जो है आउट हो जाए।
अपने
चलिए यहाँ पे एक और शॉट मारा है वाइडर जो लॉन्ग ऑन की जो फील्डर है वो इस बॉल को पकड़ेंगी और स्कोर हो जाएगा 104 पे एक। लेकिन आज हेली मैथ्यूज ने क्या पारी खेली यार, मजा आ गया। शुरुआत से ही लगातार वो शॉट्स खेलती रही और वो रुकी नहीं है। हमेशा हर ओवर में एक ना एक बाउंड्री उन्होंने जरूर लगाई है। उन्होंने अपने आप को रूम भी दिया है, उसके बाद शॉट्स लगाए तो जबरदस्त बैटिंग।
बिल्कुल,
एक और डाउन द ग्राउंड शॉट खेला है, फील्डर वहां मौजूद नहीं है तो एक और चौका मिल जाएगा।
ओह
तो यार फील्ड सेटिंग भी बहुत खराब करी हुई है, बहुत खराब फील्ड सेटिंग है।
बिल्कुल, देखा मिड मिड ऑफ पे खिलाड़ी है, मिड ऑफ पे खिलाड़ी है तो ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद को फुल लेंथ की बॉल को लॉफ्ट कर दिया वहां पे।
नहीं और ऊपर से आप ये देखिए कि जब 10 ओवर के बाद का गेम हो चुका है, कोई भी कैप्टन जो है वो मिड ऑफ और जो लॉन्ग ऑन के जो खिलाड़ी हैं वो long off sorry mid off के जो खिलाड़ी और मिड ऑन के खिलाड़ी उनको बैकवर्ड ले लेते हैं, क्योंकि हेली मैथ्यूज ऐसी प्लेयर हैं जो इन इन जगहों को ज्यादा टारगेट करती हैं।
हम्म
तो ये खराब कप्तानी मेरे को तो फील्ड सेटिंग भी लग रही है, खराब कप्तानी भी लग रही है। फिर से डाउन द लेग और फिर से फाइन लेग की दिशा में ये बॉल जा रही है, चौका या रोक पाएंगी। बहुत जबरदस्त फील्डिंग फिर से एलिस पेरी की, जो हमें वर्ल्ड कप में भी दिखाई दी थी। डाइव लगा के इस चौके को रोका एलिस पेरी ने और दो रन बचाया अपनी टीम के लिए। यार what a fielder यार, क्या जबरदस्त एथलेटिसिज्म है इस प्लेयर का।
बिल्कुल खिलाड़ी का। चलिए तो एक काफी अच्छा चौका बचा है यहाँ पे पेरी ने, और इनकी जगह कोई और होता है भाई तो ये छोड़ देता।
वो फील्डिंग है यार, नहीं रोक पाते सही में।
इन्होंने अपनी दाईं ओर डाइव लगाते हुए और बॉल मतलब गेंद हाथ को गेंद के पास पहुंचा ही दिया कैसे भी। चलिए तो ओवर की अंतिम गेंद को लेकर चलेंगी सोफी डिवाइन, स्ट्राइक पे होंगी हेली मैथ्यूज। इस बार ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी, उसको कट करना चाहती थी लेकिन बल्ले पे ढंग से गेंद आई नहीं और गेंदबाज गेंदबाज अपनी बाईं ओर भागते हुए गेंद को पकड़ेगा, रन का कोई मौका नहीं। स्कोर अभी भी 110 पे एक, 11 ओवर की समाप्ति के बाद चौवन गेंदों में 46 रनों की आवश्यकता, मतलब गेंदें अधिक हो चुकी है रन से।
अब तो भैया
यहाँ पे पाँच दशमलव ग्यारह एक एक की आवश्यक रन गति है ये मैच को जीतने के लिए।
और ये हो भी सकता है कि आखिरी ओवर तक जाए भी ना ये मैच, अठारहवें ओवर में ही शायद खत्म हो जाए। जिस तरीके से दोनों खेल रहे हैं कि बाउंड्रीज लगातार आ रही हैं, तो हो सकता है कि अठारहवें या उन्नीसवें ओवर में ही जो है मैच खत्म होने की आशंका हम कर सकते हैं। नेट सिवर यहाँ पे अठारह गेंदों में सत्ताईस रन बना चुके हैं। वहीं अगर मैथ्यूज की बात करें तो उनतीस गेंदों में छप्पन रन बनाकर खेल रही हैं, तो बहुत ही ज़बरदस्त पार्टनरशिप भी इन दोनों के बीच में होती हुई और छियालीस रनों की जरूरत है तो दूसरी ई जीत जो है अर्जित करने में बहुत ही करीब है Mumbai Indians. तैयार है मेगन शुट अपना तीसरा ओवर लाने के लिए और फेस करेंगी नैटली सिवर। पहली गेंद उसको खेला काउ कॉर्नर की तरफ, जो वाइडर लॉन्ग ऑन की जो फील्डर है इस बॉल को रोकेंगी और सिर्फ एक ही रन मिल पाएगा। तो पहली गेंद पे एक रन मिला और अब जो स्कोर है वो हो चुका है 111 पे एक, नेल्सन हो चुका है स्कोर और 111 पे एक हो चुका है Mumbai Indians का स्कोर। छप्पन रन पे खेल रही है मैथ्यूज और इस सिंगल के साथ सीवर जो है वो पहुंची 28 रनों पे।
चलिए तो ओवर में अभी भी अंतिम गेंद आना बाकी है। इस बार पुल किया, गेंद सीधे डीप मिड विकेट पे, वहां पे लेकिन खिलाड़ी मौजूद, इसलिए एक ही रन मिलेगा। इस एक रन की मदद से 112 पे एक हो गया है मुंबई इंडियन का स्कोर। यहाँ पे नेटली सीवर 19 गेंदों में 28 रन बना के खेल रही है और वहीं बात करें हेली मैथ्यूज की तो वो 30 गेंदों पे सत्तावन रन बना के खेल रही है। अभी भी ओवर में चार गेंदें बाकी है। फुल टॉस गेंद इस बार पुल किया, गेंद सीधे काउ कॉर्नर पे चौके के लिए।
चार रन।
तो भैया मजाक चल रहा है यहाँ से पे दोनों ही खिलाड़ियों के लिए, क्योंकि मतलब बड़ी आसानी से रन बनाने में कामयाब हो रहे हैं और कोई गेंदबाज जो है किसी भी तरह की चुनौती पेश नहीं कर पा रहा है यहाँ पे बल्लेबाजों के लिए।
भैया सही बात बताऊं मैं, आप ये बहुत ही मैं आ, नहीं खराब डिसीजन भी, और अब मैं चाहूंगा कि अगर ये मैच आप हार जाते हो कप्तानी दो आप हेदर नाइट को, जो कि बड़ा डिसीजन है।
खराब गेंद, बिल्कुल हारोगे। हम्म, बड़ा डिसीजन है आयुष भाई ये।
मैं तो कह रहा हूँ बहुत बड़ा डिसीजन है, लेकिन आपको ये डिसीजन लेना पड़ेगा क्योंकि हमें कप्तानी में भी कुछ पैनापन नजर ही नहीं आ रहा है
बट आयुष भाई मैं आपको बताऊं कि कप्तान चेंज नहीं किया जाएगा, क्योंकि स्मृति मंधाना यार इंडिया की बहुत बड़ी खिलाड़ी है और उनको हटा देना ये कितनी बड़ी बात होगी।
यार। ऐसा कुछ नहीं, देखिए अगर आप कह रहे हैं कि बहुत बड़ी खिलाड़ी, हेदर नाइट उनसे ज्यादा बड़ी खिलाड़ी हैं जो जो इंग्लैंड को वर्ल्ड कप जिता चुकी हैं।
तो अब फैसला कई बार ऐसा होता है ना कि विदेशी कप्तान के लिए आप जाते नहीं, क्योंकि अगर आप वो आउट ऑफ फॉर्म होगा तो उसको निकालना बड़ा मुश्किल हो जाता है।
हम्म यार आ, वो ऐसा तो अब ये कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन चले यहाँ पे छक्का मार देंगे। नहीं जी, चौका शॉट बड़ा अच्छे तरीके से कनेक्ट किया गया था और चौका एक और मिल जाएगा तो स्कोर हो जाएगा 121 पे एक।
ऑफ स्टंप के ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी जिसको स्लॉग स्वीप किया था और गेंद सीधे डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री के बाहर चली गई थी चौके के लिए। तो यहाँ पे 121 हो गया है एक विकेट के नुकसान पे 11.5 ओवर की समाप्ति के बाद। 35 रन चाहिए यहाँ से अभी भी मुंबई इंडियन को जीतने के लिए और बड़ी आसानी से ये रन आते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से बल्लेबाजी हुई है उस तरीके से अगर यहाँ पे 60 रन भी होते तो आसानी से चेज कर लेती मुंबई इंडियन की टीम। यहाँ लेग स्टंप के बाहर गेंद थी फुल लेंथ की, उसको स्वीप कर दिया और गेंद सीधे फाइन लेग बाउंड्री की ओर चौके के लिए। तो एक और चौका बैक टू बैक आते हुए इस ओवर में और 15 रन आए हैं आयुष भाई इस ओवर से। काफ़ी महंगा ओवर साबित होता ये हुआ आरसीबी के टीम के लिए। अब 48 गेंदों में 31 रनों की आवश्यकता और यहाँ पे नेटली सीवर 21 गेंदों में सैंतीस रन बनाने में कामयाब हो चुकी है और उनके पास भी मौका है अपना अर्धशतक पूरा करने का।
और जब सारी चीज़ें खराब जा रही होती है ना तो यही चीज़ है, आपकी बॉलिंग की लाइन और लेंथ बिल्कुल बिगड़ जाती है। मेगन शुट इतनी बड़ी बॉलर है, लगातार ऑस्ट्रेलिया को मैचेस जिताती हुई हैं, लेकिन यहाँ पर जैसे उनका रिदम थोड़ा सा जो है बिगड़ा और वही चीज़ जो है हुई कि रिदम एक बार बिगड़ा और उसके बाद आप ठीक से कम नहीं कर पाए। तो इस ओवर में भी पंद्रह रन आए और जैसा राज ने कहा तीन ओवर में बत्तीस रन दे चुकी हैं मेगन शुट, तो ये मैच उनके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं जाता हुआ। हेली मैथ्यूज की बात करें तो दो इनिंग्स में 112 रन बना चुकी हैं अभी तक। पहले और शायद हाँ आज पर्पल कैप Mumbai Indians की साइका इशाक को मिल चुका है फॉर बॉलिंग के लिए।
इनमें है ऑरेंज कैप, पर्पल कैप. ओके,
और नेट सिवर यहाँ पर पुल किया इस बॉल को, लेकिन और यहाँ पे जो
अरे
चौका।
डीप स्क्वायर लेग की जो फील्डर है उन्होंने इस बॉल को फील्ड करने की कोशिश जरूर की, लेकिन बिल्कुल हाथों के बीच में से बॉल गई और चार रन मिल गया।
रेणुका सिंह ठाकुर।
तो एक सौ उनतीस पे एक इसी चौके के साथ स्कोर है। अब 27 रनों की जरूरत है महज सैंतालीस गेंदों में।
एक सौ उनतीस पे एक हो गया है इस समय स्कोर और सिर्फ बारह दशमलव एक ओवरों की गेंदबाजी हुई है अभी तक इस पारी में। तो रन गति देखिए आप, दस दशमलव छः शून्य की रन गति है और तीन दशमलव चार पाँच का रिक्वायर्ड रेट है।
की है
आसानी से इस मुकाबले को यहाँ से जीतेगी अब मुंबई की टीम। दाएं हाथ से round the wicket, off stump के बाहर की गेंद थी, उठा दिया उसको लॉन्ग
ओह,
और छक्का
ऑन के ऊपर से छह रनों के लिए। हम्म, बहुत आसान हो गया है अब तो मुंबई की टीम के लिए। 135 पे एक हो गया है मुंबई का स्कोर बारह दशमलव दो ओवरों के बाद और यहाँ से छियालीस गेंदों पे सिर्फ 21 रनों की जरूरत इस मुकाबले को जीतने के लिए।
गेंदबाजी मतलब ऐसी चल रही कि कोई अप्रोच ही नहीं है। अब देखिए कितनी आसानी से बल्लेबाज छक्के लगाने में कामयाब हो रहे हैं। ये गेंद क्या थी, मतलब ये तो बिल्कुल तोहफा था कि लीजिए आप अपना पूरा हाथ खोलिए, एकदम मतलब स्लॉट में गेंद।
मारिए सही।
कोई भी बल्लेबाज होता है इस गेंद को इसी तरीके से मारता। चलिए ओवर की अगली गेंद को लेकर तैयार है यहाँ पे। बाएं हाथ दाएं हाथ से round the wicket, off stump के बाहर की गेंद थी फुल लेंथ की, उसको स्वीप कर दिया गेंद सीधे डीप मिड विकेट बाउंड्री की ओर, वहां खिलाड़ी मौजूद। एक ही रन मिलेगा। इस एक रन की मदद से 136 पे एक, बारह दशमलव तीन ओवर की समाप्ति के बाद अब 20 रन चाहिए ये मैच जीतने के लिए। और जो गेंदें हैं वो बहुत ही ज़्यादा बची है, 45 गेंदें।
चलिए तो ओवर की चौथी गेंद को लेकर तैयार है यहाँ पे श्रेयंका पाटिल। दूसरा ओवर लेकर के आई हैं अपना, तेईस रन दिए, कोई सफलता अब तक हासिल नहीं हुआ है उनको। इस बार ड्राइव किया गेंद सीधे डीप कवर बाउंड्री की ओर, वहां खिलाड़ी कोई मौजूद नहीं।
नहीं है।
कैसी फील्ड है ये,
एक्चुअली इन्होंने सारे जो फील्डर हैं वो ऑन साइड पे ले रखे हैं, deep mid wicket, backward square leg, fine leg का खिलाड़ी और लॉन्ग ऑन। तो इन्होंने इसलिए ऑफ साइड पे कोई खिलाड़ी बाहर रखा ही नहीं है। तो मैं वही तो कह रहा हूँ, ये खराब कप्तानी है भाई, गेंदबाजी भी खराब है और कप्तानी भी खराब है।
और खराब गेंदबाजी भी। इस गेंदबाज से पूछना चाहिए कि भैया आपका गेंदबाजी करने का मन है कि नहीं। ये देखिए ये गेंद कैसी थी,
नहीं तो आप स्लॉट में बॉल दे रही हैं।
ऑफ स्टंप के बाहर गेंद थी, बिल्कुल फुल लेंथ की, एकदम स्लॉट में गेंद।
हम्म
बल्लेबाज के पास पूरा टाइम था कि ये देखने का कि मैं कहाँ शॉट मुझे खेलना है। चलिए ओवर की पांचवी गेंद को लेकर चलेंगी अब गेंदबाज दाएं हाथ से over the wicket. Off stump के बाहर की गेंद, इसको कट किया और यहाँ पे पॉइंट के खिलाड़ी से मिसफील्ड हुआ और डीप पॉइंट पे चौके के लिए गेंद चली गई।
अबे क्या कर रहे हैं लोग?
हर चीज वहां रेणुका सिंह ठाकुर ने मिसफील्ड की तो चौका गया। <clears throat> यहाँ पे स्मृति मंधाना ने क्या, मेगन शुट ने मिसफील्ड किया तो चौका गया।
नहीं, मेगन शुट नहीं करी थी।
कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा आपके लिए इस मैच में।
पिछली सत्रह गेंदों पे उनचास रन आए हैं, तो क्या कार्नेज देखने को मिला है।
सही में
इस पिच का ट्रू नेचर यहाँ देखने को मिल रहा है कि बैटिंग के लिए बहुत आसान पिच है और कोई चैलेंज पोज नहीं कर पा रही है इस समय बैंगलोर की बॉलर्स, चाहे वो स्पिन गेंदबाज हों चाहे वो तेज़ गति के गेंदबाज हों।
नहीं कर पा रहे।
इस ओवर की पांचवी गेंद तो आ चुकी है, अंतिम गेंद आने वाली है। लेग स्टंप की ओर हटकर गेंद को खेला है लॉन्ग ऑफ की ओर एक सिंगल, और इस सिंगल के साथ ओवर की हो जाएगी समाप्ति। तो तेरह ओवरों का खेल समाप्त हो गया। 145 पर एक है मुंबई का स्कोर, बयालीस गेंदों पे यहाँ से सिर्फ 11 रनों की ज़रूरत इस मुकाबले को जीतने के लिए। तो दो ओवर और चाहिए मुश्किल से, पंद्रह ओवरों में मैच ओवर हो जाएगा।
दो ओवर बिल्कुल, शायद एक ही ओवर में कहीं खत्म ना हो जाए। हम देख रहे हैं कि बारह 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 रन आ रहे हैं,
ये भी है, जो ओवर था ये पिछला वाला, उसके बाद तो मतलब एक ओवर भी लगता है कि बहुत होना चाहिए,
बहुत होना चाहिए। तो चलिए यहाँ पे अब देखिए मुंबई का नेट रन रेट और भी ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा और उनका आरसीबी का मेरे ख्याल से वो Gujarat Giants से भी कहीं नीचे ना चले जाएं, क्योंकि उनका माइनस तीन है, क्योंकि माइनस तीन है सिर्फ, थ्री पॉइंट जीरो जीरो है उनका बैंगलोर का, और minus three point seven six five है।
बढ़िया हो जाएगा बिल्कुल। हम्म, यहाँ पे बड़ी हार है ये।
हाँ बिल्कुल, आ, तो मेरे ख्याल से अब नीचे चली जाएंगी रनों के हिसाब से देखा जाए तो।
और वैसे भी दो मैचेस आप हारने के बाद, हम्म, गुजरात भी दोनों हार चुका है, तो बॉटम ऑफ द टेबल पे ज़्यादा रस्सा कस्सी है कि कौन सबसे नीचे जाएगा उसके लिए।
गुजरात भी दोनों हार चुका है। यस,
टॉप पे आने के लिए उतनी मारामारी नहीं है जितनी बॉटम पे जाने के लिए।
और ये सौ रनों की पार्टनरशिप हो चुकी है
वाह
वाओ, नए ओवर की पहली गेंद को खेल दिया गया है मिड विकेट की ओर एक सिंगल, और इस सिंगल के साथ स्कोर हो जाएगा मुंबई की टीम का 145 एक विकेट के नुकसान पे था, 146 पे एक हो जाएगा। इकतालीस गेंदों पे यहाँ से सिर्फ 10 रनों की जरूरत, उनचास गेंदों पे 101 रनों की साझेदारी मैथ्यूज और नैट सिवर के बीच में हुई है, और ये कमाल की साझेदारी।
वाह, एक सौ एक
सोचिए मुंबई का कॉन्फिडेंस कहाँ होगा इस समय, दोनों मुकाबले ऐसे
बिल्कुल
सातवें आसमान पे
जीतना, वन साइडेड कर देना।
वन साइडेड कर दिया है।
इस ओवर की अगली गेंद दूसरी गेंद है, लेग स्टंप की ओर हटी है, ड्राइव किया गेंद को, फुल लेंथ की गेंद थी, लॉन्ग ऑफ की ओर एक सिंगल,
नहीं पचास होनी चाहिए, इसकी पचास होनी चाहिए।
हो जाएगा।
और इस सिंगल के साथ स्कोर हो जाएगा अब एक सौ सैंतालीस पे एक, तेरह दशमलव दो ओवरों के बाद।
हाँ
चलिए तो ओवर की तीसरी गेंद को लेकर तैयार हैं प्रीति बोस। ये उनका <clears throat> अंतिम ओवर है और तीस रन दिए, एक सफलता भी उनको हासिल हुई है। इस बार गेंदबाजी करेंगे वो हेली मैथ्यूज को, जो 36 गेंदों में 75 रन बना के बल्लेबाजी कर रही हैं। बाएं हाथ से राउंड द विकेट, इस बार लेग स्टंप्स की लाइन में गेंद थी, उसको फ्लिक किया गेंद सीधे मिड विकेट के खिलाड़ी के पास, वहां एक रन मिलेगा। इस एक रन की मदद से 148 पे एक, तेरह दशमलव तीन ओवर की समाप्ति के बाद नेटली सीवर आएंगी स्ट्राइक पे, जो 45 रन बना करके खेल रहे हैं और पाँच रन चाहिए उनको भी अपना अर्धशतक पूरा करने के लिए। डायगनल डायगनल आते हुए बाएं हाथ से राउंड द विकेट ड्राइव किया, वहां पे शॉर्ट एक्स्ट्रा कवर के खिलाड़ी से फिर मिसफील्ड हुई, लेकिन डीप में खिलाड़ी मौजूद है इसलिए एक ही रन मिलेगा।
ये क्या बहुत ही खराब।
इस एक रन की मदद से एक सौ उनचास पे एक, तेरह दशमलव
हर बॉल पे एक सिंगल।
ठीक है हुआ
एक ओवर की समाप्ति के बाद।
ये उन्होंने बैट घुमा दिया, यहाँ तो छियालीस ही रन लिखा हुआ आ रहा है।
हमारे इधर भी छियालीस लिखा रहा है।
वो शायद भावुक हो गई जल्दी।
<laughs> हाँ सही में उन्होंने हुआ कहाँ है अभी?
<laughs> हाँ, अभी उनका अर्धशतक हुआ कहाँ है
नहीं हुआ है, उनको दोबारा बताया जाएगा।
<laughs> सही सही है।
कि दीदी चार रन बाकी है, चौका मारिए। चलिए ओवर की अगली गेंद लेके तैयार है बाएं हाथ से राउंड द विकेट. स्टंप्स की लाइन में गेंद थी, उसको ड्राइव किया, बल्लेबाज ने डाइव लगाई लेकिन गेंद को रोकने में नाकामयाब। डीप में खिलाड़ी मौजूद, लॉन्ग ऑफ पे वहाँ एक ही रन मिलेगा। इस एक रन की मदद से 150 एक विकेट के नुकसान पे तेरह दशमलव पाँच ओवर की समाप्ति के बाद जीतने के लिए छह रनों की आवश्यकता। स्ट्राइक पे होंगी नेट सीवर, बाएं हाथ से राउंड द विकेट डायगनल आते हुए सीधे हाथ के बल्लेबाज के लिए। इस बार हवा में उठाया है लेकिन पॉइंट के खिलाड़ी के कवर्स के खिलाड़ी के ऊपर से गेंद सीधा डीप कवर पे, वहां खिलाड़ी मौजूद, इसलिए यहाँ पे एक
ओ पॉइंट नहीं है।
जानबूझ के एक रन लिया।
रन मिला। एक सौ इक्यावन पे एक, चौदह ओवर की समाप्ति के बाद।
और यहाँ पे मैं मैथ्यूज की मैं दाद देना चाहूंगा यार, उन्होंने जानबूझ के एक रन लिया है कि उनकी जो है पचास पूरी होनी चाहिए, नहीं तो यहाँ पे बहुत आराम से दो रन लिए जा सकते
दांत
हम्म
थे। लेकिन मैथ्यूज ने कहा कि नहीं भैया, उन्होंने अपना काम कर दिया, उनकी तो पचास हो गई है, अब अब चांस है भैया, सतहत्तर रन हो चुके हैं, अब चांस है नेट सीवर के पास कि वो भी पचास रन अपने पूरे करे, महज तीन रन ही चाहिए उनको।
उनके सतहत्तर रन हो चुके भाई।
और वो थोड़े से एक्साइटमेंट में आकर उन्होंने पहले ही बल्ला जो है ऊपर कर दिया था कि जैसे उनके पचास हो गई है।
प्लेयर ऑफ द मैच के लिए मैथ्यूज एक बड़ी दावेदार।
मैथ्यूज ही है।
मैथ्यूज ही होंगी, मैथ्यूज ही होंगी।
हम्म,
बॉलिंग में किसी ने
तीन विकेटें भी तो लिए इन्होंने,
तीन विकेटें, लेकिन दो गेंदबाज ने तीन विकेटें लिए हैं।
नहीं तो दूसरी बॉलर ने रन नहीं बनाया ना,
लेकिन रन नहीं बनाया ना।
हम्म, तो हेली मैथ्यूज ले जाएंगी प्लेयर। अच्छा मैं भूल गया कि इन्होंने तीन विकेटें भी ली हैं।
तभी तो।
यस, इन्होंने तीन विकेटें भी ली।
और मैं यही कह रहा था कि कोई भी बॉलर ऐसा नहीं है जिसने पांच विकेट ले ली हो।
हम्म
तो अगर किसी ने तीन विकेटें भी ली हैं और इतने रन भी बना दिए हैं तो वो तो क्लियर कट विनर है।
विनर है बिल्कुल, प्लेयर ऑफ द मैच का बिल्कुल।
चलिए।
भाई सब देखिए सात और सात से पंद्रह ओवर के बीच में उन्होंने छिहत्तर रन बनाए थे बैंगलोर ने, मुंबई ने सत्तानवे रन बनाए बिना किसी विकेटों विकेटों के नुकसान के।
मज़ा आया।
मज़ा आया, बिल्कुल मज़ा आया, बहुत अच्छी पा, पारियां देखने को मिली। और अब बॉलिंग कराने के लिए आई हैं, कौन आई है?
पैरी पैरी जी।
एलिस पेरी आई है। चलिए एलिस पेरी यहाँ पर बॉलिंग कराने के लिए आई है। और अभी इस ओवर में पाँच रनों, इस इस ओवर में मेरे ख्याल से मैच खत्म हो जाना चाहिए। पाँच रनों की जरूरत है छः ओवरों में। और अब जब सब कुछ हो गया तब आप एलिस पेरी को लेके आई हैं कि अब आप जो है मैच हरवाइए हमें।
<laughs> चलिए दाएं हाथ से ओवर द विकेट, पंद्रहवें ओवर, ओवर की पहली गेंद, शॉर्ट बॉल थी थोड़ी सी, उसको कट किया गेंद सीधे डीप एक्स्ट्रा कवर बाउंड्री की ओर चौके के लिए और 50 रन पूरे हुए यहाँ पे सीवर के।
चार रन, पचास हो गए भाई। अब वही है,
अब बल्ला उठा सकती है वो, अब कोई उन्हें कुछ नहीं बोलेगा कि अब सेलिब्रेट कीजिए आप अपना अर्धशतक।
अब उनको पता नहीं चल रहा, मेरे को लग रहा है।
नहीं, अब उसने बोला उन्हें उठा दिया एडवांस में, खत्म।
<laughs>
चलिए जीतने के लिए अब यहाँ से एक रन, स्कोर आर लेवल।
हम्म
यस, चले एक रन की जरूरत है, बिल्कुल वन साइडेड बना दिया इन्होंने।
ये भी ये भी वन साइडेड मैच था।
लेकिन इस मैच में मजा आया,
हाँ, मैच में मज़ा आया क्योंकि एंड में बैटिंग बड़ी एक्साइटिंग हो गई, तो इसलिए आपको ज़्यादा मज़ा आया।
अच्छा एक्साइटिंग हो गया।
क्या इस बॉल पे ही मैच खत्म हो जाएगा? दाएं हाथ से over the wicket, off stump के बाहर
हम्म, होना तो चाहिए।
हो गया।
की गेंद को लपेटा गया ऑन साइड में, गैप में गेंद निकल गई, गेंद जाएगी वाइडिश लॉन्ग ऑन सीमा रेखा के बाहर और एक और चौका लग जाएगा।
हो गया भाई, हो गया,
इस चौके के साथ ओवर ये जो पंद्रहवा था उसकी दूसरी गेंद पे ही मुकाबले को नौ विकेटों से अपने नाम कर लिया मुंबई की टीम ने और एक और धमाकेदार जीत दर्ज की है मुंबई ने, एक और बहुत बड़ी जीत मुंबई की टीम दर्ज करती हुई। और नेट रन रेट उनका न सिर्फ अभी सबसे अच्छा रहेगा, बाकी तमाम टीमों के मुकाबले सबसे अच्छा रहेगा, प्लस 7.150 का था पहले मैच को जीतने के बाद, तो ये मैच जीतकर वो और ज़्यादा बेहतर हो जाएगा।
बेहतर हो जाएंगे,
नहीं, और ज़्यादा बेहतर तो नहीं होगा, मे बी
थोड़ा सा और बढ़ जाएगा, बढ़ेगा तो सही।
बढ़ेगा भी नहीं, बढ़ेगा भी नहीं, कम हो जाएगा, क्योंकि पहला मैच वो जिस तरीके से जीते थे उस तरीके से ये नहीं जीते हैं, लेकिन तब भी बहुत हेल्दी रहेगा।
जीते थे, हाँ नहीं जीत पाए। बहुत हेल्दी है, सेवन सिक्स पॉइंट ऐसे ही कुछ रहेगा, बट ठीक है, बढ़िया है यार।
सही बात है।
और क्या चाहिए आपको इस पोजीशन पे आप आ गए हैं कि दोनों के दोनों मैच आपने इतने कन्विंसिंगली जीत लिए हैं। तो अभी तो seven point one five zero ही दिखा रहे हैं क्योंकि अभी एक ही मैच का हुआ है। लेकिन बैंगलोर के लिए भी आ, फिर वही परेशानी हो चुकी है अब, जो कि गुजरात के लिए कि दोनों के दोनों मुकाबले जो हैं आप हार चुके हैं। और आ, कम से कम Gujarat Giants ने थोड़ी बहुत टक्कर तो दी थी, क्योंकि आखिरी में आके ग्रेस हैरिस को ऐसी पारी खेलनी पड़ी कि वो मैच जिता सकें यूपी वॉरियर्स को।
वो जीता हुआ मैच हारे थे आयुष भाई।
हाँ, जीते हुए मैच आ रहे थे। यहाँ तो कभी मैच था ही नहीं, शुरुआत से ही जो है Mumbai Indians डोमिनेट कर रही थी, आप विकेट्स भी नहीं ले पाए।
चलिए ये रहा अब नेट रन रेट 5.185 का,
बढ़िया, अभी भी ठीक है, बहुत है यार, बहुत है।
बहुत है। तो दो मुकाबलों में से दोनों जीतने में कामयाब रही है और बड़े बड़े अंतर से जीतने में कामयाब रही है मुंबई की टीम। चार अंक पाँच दशमलव एक आठ पाँच का नेट रन रेट है, second best net run rate है। यूपी का नहीं, यूपी का नहीं, दिल्ली का है थ्री पॉइंट ज़ीरो और यूपी का है पॉइंट थ्री सेवन ज़ीरो।
दिल्ली का फोर
उसके बाद दोनों point three seven four और उसके बाद दोनों टीमें माइनस में चल रही हैं। बैंगलोर ने दोनों में दोनों हारे minus three point one seven six.
मतलब बैंगलोर अभी भी चौथे पे ही है, पांचवें पे नहीं आई है।
हाँ गुजरात का बहुत ज़्यादा ख़राब है नेट रन रेट, इसलिए वो नीचे हैं, लेकिन टक्कर पूरी दी है बैंगलोर ने उनको वहाँ से हटाने के लिए, या तो ऊपर से टॉप पे या नीचे से टॉप पे, बीच में नहीं।
खराब है, सही में। <laughs> टॉप पे। बीच में।
<laughs> तो यही जानकारी है हमारे पास कि आज का मुकाबला जीतकर मुंबई ने अंक तालिका में शीर्ष पर अपना स्थान और मजबूत कर लिया है और उन्होंने बाकी टीमों के लिए भी अलार्म बेल्स बजा दिए हैं।
यस बिल्कुल।
अब कल जो मुकाबला है
यूपी और और दिल्ली का।
यूपी, अच्छा
यूपी एंड दिल्ली का मैच है कल। मज़ा आएगा देखने में।
बहुत मज़ा आएगा बिल्कुल। कल साढ़े सात बजे से यूपी और दिल्ली के बीच डीवाई पाटिल स्टेडियम में मुकाबला है, तो इस मुकाबले के कवरेज के लिए भी हमारे साथ जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। और जाते जाते आपको हम मोस्ट प्ले जो हमारे स्पॉन्सर हैं उनके बारे में भी बता दें कि वो इंडिया की सबसे ट्रस्टेड और ट्रेंडिंग ऐप है, जहां आप फ्री में live cricket मैचेस का मज़ा ले सकते हैं और प्रेडिक्शंस कर सकते हैं और तमाम इनाम जीत सकते हैं। तो उनको भी चेकआउट कीजिए, जो लिंक है पिन कमेंट में, वहाँ पे क्लिक करके और हमारे साथ कल जुड़ जाइए। तब तक के लिए मैं सत्यम, आयुष,
आयुष,
राज।
राज आपको गुड नाइट बोलते हैं और बोलते हैं गुड बाय।
Good bye.